तो हेलो परिंदो, कैसे हो आप लोग। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे अम्ल वर्षा के बारे में, यानी कि Acid Rain के बारे में। मैं 100% गारंटी लेता हूं कि अगर ये वीडियो तुमने देख लिया तो तुम कभी भी जीवन में ना अम्ल वर्षा को भूला ही नहीं पाओगे, क्योंकि इतने शानदार तरीके से मैं आपको समझाऊंगा। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है आप लोगों के लिए। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए बिना देर के हुए स्टार्ट करते हैं। अम्ल वर्षा क्या होती है, यानी कि Acid Rain क्या होता है। तो हेलो परिंदो, कैसे हो आप लोग। I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, ठीक है। तो देखो, अच्छे से पढ़ना है, मन लगा के पढ़ना है, और कोई दिक्कत आती है ना पढ़ते समय या कुछ भी, या कुछ भी दिमागी ख्याल आपका कहीं चला जाता है ना, तो उसके लिए ना हमारा एक दूसरा चैनल bioaman motivation ना आप लोगों के साथ है, ठीक है। उस चैनल की जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दी गई है, ठीक है। अच्छे से पढ़ना है, मन लगा के पढ़ना है, क्योंकि आप bioaman से पढ़ रहे हैं, bioaman के टॉप टीचर्स से, bioaman की टॉप फैकल्टी से आप पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलिए आज हम लोग इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं अम्ल वर्षा यानी कि Acid Rain के बारे में। एसिड क्या होती है, अम्ल क्या होती है। सपोज that हमने क्या किया, आप जब जाते हैं बाल कटवाने, बोलो हाँ जाते हैं, बैठ गए बैठ गए, फिर वो तुम्हारे को ऐसे पिचकारी मारता है ना, ऐसे चूम चूम करके, है ना, फिर तुम्हारा बाल भिगा देता है, फिर साय से कुछ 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 काटने लगता है, है ना। सोचो उस पानी में अगर एसिड डाल के तुम्हारे मार दिया जाए तो क्या होगा तुम्हारा, बताओ क्या होगा तुम्हारा। अगर उस पानी में अपन लोग एसिड डाल के वो कर देते हैं तो वहां पे क्या होगा बताइए, नुकसान पहुंचेगा ना, है ना। यदि आप सोचो एक एसिड को आप किसी पेड़ की पत्ती पर डाल दोगे तो क्या होगा, नुकसान पहुंचेगा, बहुत नुकसान पहुंचेगा, पहुंचेगा ना। यदि उसी एसिड को आप मृदा पे डाल दोगे तो क्या होगा, बहुत नुकसान पहुंचेगा, पहुंचेगा ना, बिल्कुल समझ रहे हो ना। तो देख लो अम्ल वर्षा आखिरकार होता क्या है, हम लोग इसको अच्छे तरीके से देख लेते हैं। सबसे पहले देखो कि वायुमंडल में जो हमारा वायुमंडल है, जो हमारा एटमॉस्फेयर है, ठीक है, वायुमंडल में नाइट्रोजन व सल्फर, ठीक है, वायुमंडल में क्या है, नाइट्रोजन व सल्फर के ऑक्साइड, ठीक है, क्या होता है वायुमंडल में NO2 और SO2, यानी कि नाइट्रोजन के ऑक्साइड और सल्फर के ऑक्साइड क्या करते हैं, वायु में उपस्थित जलवाष्प। आपको पता है कि जो वायु होती है उसमें क्या होती है, जलवाष्प होते हैं। समझो यहां पर है NO2, ये है SO2 और ये है हमारी जल वाष्प। तो NO2 क्या करता है, NO2 और SO2 वायु में उपस्थित जलवाष्प के साथ मिल करके, ये जो NO2 है और SO2 है, जलवाष्प क्या है हमारा, H2O है। इस H2O के साथ ये मिल करके क्या बनाता है, नाइट्रिक अम्ल एवं सल्फ्यूरिक अम्ल। इसके साथ ये मिल करके इस क्रिया में ये क्या बनाता है, HNO3 और क्या बनाएगा, H2SO4। नाइट्रिक अम्ल और सल्फ्यूरिक अम्ल बनाता है, ठीक है, सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण करता है। यानी कि हमें पता हो गया नाइट्रोजन के ऑक्साइड और सल्फर के ऑक्साइड वायु में उपस्थित जलवाष्प से क्रिया करके क्या बनाता है, HNO3 और H2SO4 का निर्माण करता है, ठीक है। HNO3 और H2SO4 का निर्माण करता है यह अम्ल। फिर ये क्या बन गया, ये जलवाष्प था, ये चीज ये था, ये क्या बन गया, ये बन गया हमारा एसिड, ठीक है, उल्टे हाथ से लिख रहे हैं, एसिड बन गया। अब ये एसिड क्या करता है, ठीक है, एक सेकेंड, क्या हुआ, ठीक है, तो देखो क्या होता है कि ये नाइट्रिक अम्ल और सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण करते हैं और यह अम्ल, ये है हमारा एसिड यानी कि अम्ल, और यह अम्ल क्या होता है, यह अम्ल जल के साथ मिल करके, किसके साथ, ये अम्ल जल के साथ मिल करके धरती पर गिरती है। यानी कि हमारा जो बाल काटने वाला डिब्बा था ना, उस डिब्बा में हमने जल रखा था, उसके बाद नाइट्रोजन के ऑक्साइड और सल्फर के ऑक्साइड आ गए उसमें, और जब वो आ गए तो HNO3 और H2SO4 बना लिए, एक एसिड बना लिया। अब उस एसिड को हम दबाने से क्या होता है, हमारे बालों में गिरता है। इसी तरह ये अम्ल, ये अम्ल क्या करते हैं कि जल के साथ मिलकर धरती पर गिरते हैं और यही गिरने की क्रिया को अम्ल वर्षा या फिर Acid Rain कहते हैं। बताओ समझ आई कि नहीं डिफिनीशन, समझ आ गई ना? हम्म, चलो बता दो, समझ आ गई? किसी बच्चे को कोई दिक्कत आ रही है यहाँ पे? सारा कुछ समझ आ गया? इसमें देखो बिल्कुल सिंपल सा प्रोसेस है। अब मैंने आपको बताया कि भैया तुम बाल कटवाने के लिए बैठो, तुम्हारे एसिड का छिड़काव किया जाए, किसी पौधे की पत्ती पर एसिड का छिड़काव किया जाए, जमीन पर, धरती पर एसिड का छिड़काव किया जाए। ये बताओ, सोचो एक चीज और बताओ, यदि हम HNO3 और H2SO4 को ताजमहल पर छिड़काव करेंगे तो क्या होगा? ताजमहल किसका बना है? सोचो, संगमरमर का, उसके ऊपर छिड़काव करेंगे तो क्या होगा? वो पीला पड़ने लगेगा। अभी पढ़ेंगे इसमें, अभी पढ़ेंगे, कूल डाउन बच्चे, रिलैक्स। <coughs> अब देखो, अब हम लोग पढ़ते हैं अम्ल वर्षा के कारण क्या क्या हानिकारक प्रभाव होते हैं, इनके कारण क्या होते हैं, ठीक है, इन पे हानिकारक प्रभाव क्या होता है, दोष क्या होता है, ठीक है। तो नंबर एक में दिए दे रखा है कि नदियों झीलों का जल पीने योग्य नहीं होगा। जब अम्ल वर्षा लगातार होने लगेगी तो वहां पर जो नदी होंगी और जो झील होंगे उनका जो जल होगा, उनका जो पानी होगा वो पीने योग्य नहीं होगा। फिर क्या चाटने योग्य होगा? भैया कुछ करने योग्य नहीं होगा, हाथ भी नहीं धुल सकते, पैर भी नहीं धुल सकते। तुम सोचे अच्छा चाचा पीने योग्य नहीं है, चलो हम पैर वैर धुल के निकल लेंगे, भाग जाएंगे। अच्छा बेटा पैरवा तो हर खराब हो जाएगा, है ना, तो पीने योग्य नहीं होगा, ठीक है। चलिए, जब भैया एसिड पड़ा हुआ है तो सोचो एसिड क्या कर सकता है, आपको नुकसान कर सकता है, त्वचा से संबंधित बीमारियां दे सकता है, ठीक है। सेकंड आता है हमारा जलीय जीव को हानिकारक प्रभाव होगा। जैसे एक समुद्र है, समुद्र के ऊपर क्या हो रही है, अम्ल वर्षा हो रही, जब उसमें लगातार कंटिन्यूअस अम्ल वर्षा होती रहेगी तो वो अम्ल क्या होगा, अम्ल नीचे जलीय जीवों तक जाएगा। और जब मछली वछली ऐसे पानी को पिएगी, आम आम करके पिएगी ना, तब क्या होगा, उसके अंदर एसिड जाएगा, फिर वो मर सकती है, उस पर हानिकारक प्रभाव पड़ सकता है। इसलिए सभी जलीय जीवों पर इसका हानिकारक प्रभाव पड़ता है। फिर तीसरा क्या आता है, भूमि की उर्वरकता को कम करता है। जो अम्ल वर्षा होती है, जो Acid Rain होती है, जब उसको भूमि पर डालोगे तो उसकी उर्वरकता कम हो जाएगी। बताइए, बताइए ना, भूमि की जो ऊपरी परत होती है उसको बोलते हैं ओजोन, ठीक है, ओजोन नहीं बोलते, ओजोन। ओ का मतलब होता है ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक यानी कि उपजाऊ जोन, यानी कि जैसे ये हमारी भूमि है, ठीक है, ये भूमि के ऊपरी परत है, यहाँ पे पेड़ वेड़ लगे हैं, है ना, तो ये है हमारी ओजोन। ओजोन अलग होता है, ओजोन, ओजोन का मतलब ऑर्गेनिक जोन, ऑर्गेनिक जोन का मतलब उपजाऊ परत, ये उपजाऊ परत होती है। अब जब इसमें Acid Rain होगी तो इसकी क्या होगी, इसकी जो उपजाऊ परत में अम्लीयता आ जाएगी, जिसके कारण से इसकी उपजाऊता कम हो जाएगी, इसकी उपजाऊ कम हो जाएगी। तो साफ से लिख रखा है कि भूमि की उर्वरकता को कम करता है। कौन कम करता है, Acid rain. क्लियर है। चलो चौथा आता है, मानव स्वास्थ्य पर भी अम्ल वर्षा का बहुत ज्यादा बुरा असर पड़ता है, ठीक है, अम्ल वर्षा का बहुत ज्यादा बुरा असर पड़ता है। फिर ये पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है, अभी मैंने ताजमहल का एग्जांपल दिया ना, ताजमहल का रंग पीला पड़ रहा है, अभी आप लोग सब लोग जानते हैं, तो आज से याद कर लो ताजमहल का रंग पीला क्यों पड़ रहा है, क्योंकि मथुरा में एक तेल परिशोधन कारखाना है। कहाँ पे, मथुरा में। चल बच्चे ये आ गए हम लोग मथुरा। मथुरा के चलते हैं तेल परिशोधक कारखाने में। चलो ये मैं खड़ा हूँ, आप लोग भी आ जाओ जल्दी से जल्दी आ जाओ। अब आओ तुरंत आओ, बस वस में बैठ के लटक वटक के चले आओ, ठीक है। बता देना bioaman के पास जा रहे हैं, कोई तुमको, कोई तुम्हें किराया नहीं लेगा, ठीक है। तो देखो मथुरा में जो तेल परिशोधन कारखाना है वहां से ये गैसें निकलती हैं और ये गैसें क्या करती हैं, ये गैसें अम्ल वर्षा यानी कि Acid Rain को बढ़ावा देती हैं, या इस गैसों के कारण इन, अ, जो क्या है हमारा जो नाइट्रिक अम्ल है और जो सल्फ्यूरिक अम्ल है, इनकी वजह से अम्ल वर्षा होती है। और जब इन जब अम्ल वर्षा होती है तो ताजमहल का संक्षारण हो रहा है, ताजमहल टूट रहा है धीरे धीरे, ठीक है। धीरे धीरे मतलब उसके नसें जैसे कमज़ोर हो रही हैं, उसका संक्षारण हो रहा है। आप लोग क्लास टेंथ, ए, science में पढ़ चुके हैं संक्षारण क्या होता है, ठीक है। चैप्टर वन ही था संक्षारण में, बहुत अच्छे तरीके से बताया, जैसे लोहे का संक्षारण हो जाता है, इसी तरह क्या हो रहा है बच्चे, ताजमहल का संक्षारण हो रहा है। और इस क्रिया को बोलते हैं संगमरमर कैंसर। क्या बोलते हैं? संगमरमर कैंसर। क्योंकि आपको पता है शाहजहां चचा ने जो ताजमहल बनवा दिया था वो संगमरमर का बनवाया था, ठीक है, संगमरमर का बनवाया था। और ये संगमरमर कैंसर बोलते हैं जब जिसके ऊपर अम्ल पड़ती है, ठीक है। देखिए जो अम्ल वर्षा होती है, अम्ल वर्षा पत्थर की मूर्तियों पर हानिकारक प्रभाव डालती है, यानी कि उनको खराब करने लगती है, डिस्ट्रॉय करने लगती है, ठीक है। और अम्ल वर्षा भवनों का भी संक्षारण करती है, बड़े-बड़े जो भवन होते हैं ना, उनका भी संक्षारण कौन करता है? अम्ल वर्षा। इसीलिए हम कहते हैं कि जो ये जो जितनी भी गैसें हैं इनका उपयोग कम करें। अम्ल वर्षा से क्या होता है? वायु प्रदूषण होता है, ठीक है। ये सारी गैसें जहाँ से भी प्रोड्यूस होती है उनका उत्पादन कम करें, ठीक है, ठीक है। तो आज का टॉपिक जो था हमारा अम्ल वर्षा, ये टिप्पणी में पूछ लिया जाता है, कैसे करके भी पूछ लिया जाता है, तो आप लोग इसको बहुत अच्छे तरीके से लिखेंगे। और बच्चे मैं आपको बता दूं कि पढ़ाई में कभी फ्रस्ट्रेट नहीं होना, यदि कोई दिक्कत आती है तो bioaman तुम लोगों के साथ में है। जो हमारा दूसरा चैनल है bioaman_motivation, उस चैनल को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा जा करके सब्सक्राइब करें और उस चैनल कर, उस चैनल पर जा करके वीडियोज़ को लगातार कंटिन्यू वॉच करें, ठीक है, उनको देखें। यदि आपके पास भी कोई ऐसी दिक्कत आ रही है, कोई ऐसी समस्या आ रही है, तो आप लोग भी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। आपके कमेंट का हम जल्दी से जल्दी वीडियो बनाने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो चलिए, ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से जरूर बता दीजिएगा और वीडियो को लाइक करके चैनल को अभी और तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।